तो माय डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए थर्ड ईयर के, B.A 5th Semester के सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र के फर्स्ट पेपर के सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में आने वाले दिनों में स्टूडेंट की परीक्षा है सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र की, उनको ये वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको पूरा का पूरा नया सिलेबस और साथ साथ में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताएंगे। जो आपकी परीक्षा में प्रश्न आते हैं वो सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से आते हैं। अगर आपको सिलेबस और टॉपिक्स के बारे में जानकारी रहेगी तो आपको परीक्षा में ज़रा सा भी समस्याएं नहीं आएंगी, ठीक है। आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई ये प्रश्न तो हमने पढ़ा था, ये हमने सिलेबस हो या टॉपिक्स तो हम पहले से पढ़े हैं, हाँ तो इससे संबंधित क्वेश्चन आया तो आप उसके बारे में लिख सकते हैं, ठीक है। और सिलेबस और जो टॉपिक्स होता है इन्हीं से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और जितने भी सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है, और हर सब्जेक्ट जो है उसके सिलेबस होता है, उसका टॉपिक्स होते हैं, उन्हें संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में B.A 5th Semester first paper sociology के फर्स्ट पेपर के बारे में हम आपको बताएंगे। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, आपका वर्ष जो है वो तृतीय वर्ष है यानी कि B.A थर्ड ईयर है। सेमेस्टर आपका जो है पंचम है, पांचवा सेमेस्टर है। सब्जेक्ट सोशोलॉजी है और प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है क्लासिकल सोशोलॉजी, ठीक है, क्लासिकल सोशोलॉजिकल थॉट। और हर सब्जेक्ट चाहे हिंदी हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे सोशोलॉजी हो, वो आठ यूनिट, आठ चैप्टर, आठ टॉपिक्स में डिवाइड होता है और इन्हीं आठ यूनिट चैप्टर से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप चाहे यूनिट बोलिए, चाहे चैप्टर बोलिए या फिर टॉपिक्स बोलिए, सब एक ही है, ठीक है। तो आठ यूनिट में पूरा का पूरा सिलेबस डिवाइड है और ये पूरा का पूरा इंग्लिश में है, ठीक है। और आपको इंग्लिश में समझने में काफ़ी समस्याएं भी आती हैं और हमको भी समझ, आपको एक्सप्लेन करने में या फिर बताने में समस्याएं आ सकती हैं। इसलिए इस पूरे पूरे सिलेबस को, टॉपिक्स को मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है ताकि आप अच्छे से समझ सकें और हम आपको अच्छे से समझा पाएँ। तो चलिए, जो सिलेबस पूरा का पूरा हिंदी में हमने कन्वर्ट किया है उसकी ओर ले चलते हैं, क्योंकि पेपर तो हिंदी में होगा, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट से जुड़े क्वेश्चन आपको या फिर फर्स्ट यूनिट से जुड़े जो टॉपिक्स हैं वो हम आपको बताने वाले हैं। तो फर्स्ट यूनिट से जुड़े जो टॉपिक्स हैं, समाजशास्त्र का उद्भव, यानी कि समाजशास्त्र जो सब्जेक्ट है इसकी शुरुआत कैसे हुई, इसका उद्भव कैसे हुआ, और बौद्धिक स्रोत और ज्ञानोदय दर्शन, यानी कि इन सभी का जो स्रोत है, एक जरिया है, वो आपको बताना है, ठीक है। तो पहला जो टॉपिक हो गया, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं कि समाजशास्त्र का उद्भव बताइए और इसका विकास बताइए, विकास कैसे हुआ। और बौद्धिक स्रोत में ज्ञानोदय और दर्शन शास्त्र से जुड़े क्वेश्चन आ सकते हैं। इतिहास किसे कहते हैं, इतिहास और राजनीतिक शास्त्र में संबंध बताइए, ठीक है। और सामाजिक और राजनीतिक सुधार आंदोलन से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। समाज में जो आम जनता रहती है, ठीक है, सामाजिक में अगर कोई समस्याएं आती है या फिर किसी चीज़ का विरोध किया जाता है या फिर कोई चीज़ नियम कानून गलत लागू हो गया है तो उसको सुधारने के लिए आंदोलन किए जाते हैं, धरना प्रदर्शन किया जाता है। तो वही आपको यहाँ पर प्रश्न देखने को मिल रहा है और यहाँ पे टॉपिक्स भी निकल रहा है, ठीक है। आप लोग देख ही पा रहे होंगे कि सामाजिक और राजनीतिक सुधार आंदोलन के बारे में लिखना है कि अगर काफ़ी बार समाज में समस्याएँ आती हैं तो हम लोग उसको सुधार के लिए आंदोलन करते हैं। राजनीतिक क्षेत्र में समस्याएँ आती हैं तो हम उसके सुधार के लिए आंदोलन करते हैं, धरना प्रदर्शन करते हैं, तो उसी के बारे में लिखने के लिए आएगा, ठीक है। तो आप इस प्रकार लिखेंगे कि आप वो मतलब कि एग्जामिनर को लगे कि हाँ भाई इस बंदे में क्वालिटी है। क्लियर क्लियर और परफेक्ट एकदम साफ सुथरे शब्दों में लिखना है, ठीक है आपको। तो यहाँ से प्रश्न बनेंगे। उसके बाद क्रांति जो आई है, फ्रांसीसी क्रांति और औद्योगिक क्रांति, ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। फ्रांसीसी क्रांति से जुड़ा क्वेश्चन आएगा और औद्योगिक क्रांति, ये दोनों पॉपुलर टॉपिक है जिनसे संबंधित प्रश्न हमेशा पूछा गया है, तो इस बार भी पूछा जाएगा। तो ये रहा फर्स्ट यूनिट से most important question और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैंने आपको बताया। जैसे कि टॉपिक्स है तो फ्रांसीसी क्रांति एक टॉपिक्स है और इसमें फ्रांसीसी क्रांति और औद्योगिक क्रांति है, ये दोनों के दोनों जो टॉपिक्स मतलब ये टॉपिक्स के दोनों सब कैटेगरी के मतलब कि इसके नीचे आते हैं, मतलब कि क्रांति जो है टॉपिक्स हो गया और टॉपिक्स में दो टॉप इसमें सब टॉपिक्स हैं, फ्रांसीसी क्रांति और औद्योगिक क्रांति। तो इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, फ्रांसीसी क्रांति क्या है और औद्योगिक क्रांति क्या है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे। उसके बाद यूनिट नंबर सेकेंड में आ जाएंगे। यूनिट नंबर सेकेंड में आपको एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है अगस्त काम्टे, ठीक है। तो अगस्त काम्टे के अनुसार प्रत्यक्षवाद क्या है, विज्ञान का पदानुक्रम मत करिए, तीन चरणों का कानून के बारे में बताइए। और एक प्रमुख विद्वान जिनका नाम है हर्बर्ट स्पेंसर जो कि प्रमुख समाजशास्त्री हैं, तो इनके अनुसार सामाजिक विकास क्या है और सामाजिक डार्विनवाद क्या है, इसके बारे में आपको लिखना है कि समाज में विकास जो होता है उसकी परिभाषा लिखना है हर्बर्ट स्पेंसर के अनुसार, और प्लस सामाजिक डार्विनवाद क्या है ये आपको लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले हो गए अगस्त काम्टे विद्वान जिनके अनुसार आपको प्रत्यक्षवाद और ज्ञान विज्ञान का पदानुक्रम बताना और तीन चरणों का कानून बताना है। और दूसरे जो विद्वान है इनसे संबंधित ये टॉपिक्स हैं जो कि यहाँ से प्रश्न बनेंगे, ठीक है। अब आ जाएंगे हम यूनिट नंबर थर्ड, सॉरी हाँ थर्ड में। तो इसमें आपको जो टॉपिक्स है वो एमिल दुर्खीम जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इनको लेकर क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि एमिल दुर्खीम ने सामाजिक तथ्य के बारे में क्या बताया है और यान यांत्रिक एकजुटता और जैविक ठीक है एकजुटता के बारे में क्या बताया और आत्महत्या को लेकर इन्होंने क्या बताया कि लोग आत्महत्या क्यों करते हैं, आत्महत्या की परिभाषा दीजिए, ठीक है। आत्महत्या के अलग अलग कारण भी होते हैं जिनके बारे में प्रश्न पूछा जाएगा तो आपको लिखना पड़ेगा। तो आत्महत्या एक सिंपल सा आ, मतलब कि वर्ड है और इसका जो अर्थ है इसी में मतलब कि समाहित है, आत्महत्या में ही, ठीक है। आत्म तो तब स्वयं, हत्या मतलब ख़त्म करना, मतलब अपने आप से अपने आप को ही ख़त्म कर लेना, आत्महत्या कहलाता। बाकी आप इसको बना के लिख सकते हैं डिटेल में, ठीक है। तो ये रहा third number unit study most important topics और जो क्वेश्चन बन सकते हैं उनकी जानकारी।
अब यूनिट नंबर फोर्थ में आपको देखने को मिलेंगे विल्फ्रेडो पेरेटो, ये प्रमुख विद्वान हैं, ठीक है। विल्फ्रेडो और पेरेटो इनका नाम है। क्रिया तार्किक और गैर तार्किक क्रिया के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है कभी-कभी, और अवशेष और संजात। हालांकि ये क्वेश्चन हमेशा नहीं पूछा गए हैं, लेकिन आप तैयार कर लेंगे तो बेटर ही रहेगा। ये वाला ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, तार्किक और गैर तार्किक क्रिया वाला। बाकी अवशेष और संजात वाला तैयार करें चाहे ना करें, लेकिन ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और इन सभी प्रश्नों का जो मैं आपको बता दे रहा हूँ, इन टॉपिक से संबंधित जो क्वेश्चन बन रहे हैं, इनका सबका उत्तर कहाँ पर मिलेगा इसकी जानकारी भी, भी आपको हम दे देंगे, ठीक है। पहले टॉपिक समझ लीजिए कहाँ कहाँ से प्रश्न बनेंगे। देखिए, अगर आपको ये जानकारी रहेगी कि हाँ भाई ए, जो टॉपिक्स है उसके बारे में जानकारी रहेगी, तो जब प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे ना परीक्षा में तो आपको समस्याएं नहीं होंगी, क्योंकि आपके सामने कोई क्वेश्चन पहली बार सुनेंगे तो आप उसका उत्तर लिखने में समस्या होगी। अगर आप वही चीज़ पहले से जाने रहेंगे सिलेबस और टॉपिक्स में तो प्रश्न आएगा तो आप लोग जान जाएंगे कि हाँ ये तो हमने पढ़ रखा है। थोड़ा बहुत आप याद भी रहेगा तो धीरे धीरे बना के भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए बोल रहा हूँ कि सिलेबस और टॉपिक्स जानना ज़रूरी है। भाई समाजशास्त्र तो बहुत बड़ा है, लेकिन फिफ्थ सेमेस्टर में क्या आएगा, फिफ्थ सेमेस्टर का जो समाजशास्त्र का फर्स्ट पेपर है उसमें ए, कौन से टॉपिक्स हैं और उन टॉपिक्स से जुड़े कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये तो जानकारी होनी चाहिए। वरना समाजशास्त्र तो बी ए फर्स्ट सेमेस्टर में भी है, बी ए सेकेंड सेमेस्टर में भी है, ठीक है। तो क्या बी ए सेकेंड सेमेस्टर का आप तैयार करके चले जाएंगे समाजशास्त्र? नहीं करके जाएंगे ना। तो बी ए फिफ्थ सेमेस्टर के समाजशास्त्र में क्या है, क्या टॉपिक्स हैं, कहाँ से प्रश्न बनेंगे, वो आपको जानकारी होनी चाहिए ना। तो ये वही मैं आपको बता देना बता रहा हूँ, तो नोट कर लीजिए, ठीक है। और अगला यूनिट है फिफ्थ नंबर, यानी कि फाइव यूनिट। इसमें कार्ल मार्क्स जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इनके अनुसार द्वंद्वात्मक ऐतिहासिक भौतिकवाद के बारे में लिखना है, वर्ग संघर्ष क्या है और सिद्धांत अलगाव क्या है। तो कार्ल मार्क्स से जुड़ा क्वेश्चन एक तो पक्का आएगा, वो कौन सा आएगा, ये ज़्यादातर पूछा जाता है द्वंद्वात्मक ऐतिहासिक भौतिकवाद, ठीक है। वर्ग संघर्ष भी कभी कभी आ जाता है और सिद्धांत अलगाव बहुत कम देखने को मिला है, ठीक है। तो वर्ग संघर्ष और द्वंद्वात्मक ऐतिहासिक भौतिकवाद ये जरूर तैयार कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, ठीक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यूनिट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट यूनिट है यूनिट है कि मैक्स वेबर जो कि प्रमुख विद्वान है, social action, power and authority, protest, ठीक है, प्रोटेस्टेंट एथिक्स एंड, ठीक है, स्पिरिट ऑफ पूंजीवाद, ठीक है। तो मैक्स वेबर से जुड़ा कोई ना कोई क्वेश्चन आएगा, ये तो तय ही है। अब कौन सा आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। सोशल एक्शन भी हो सकता है क्वेश्चन आ जाए, पावर एंड अथॉरिटी भी हो आ सकता है, ठीक है, और पूंजीवाद भी आ सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जहाँ से प्रश्न बनेंगे, लेकिन मैक्स वेबर से जुड़ा क्वेश्चन आएगा वो कुछ किसी भी प्रकार का पूछा जा सकता है। तो इसलिए मैक्स वेबर के बारे में समाज को लेकर क्या इनकी राय है उसके बारे में जरूर पढ़ लीजिएगा, ताकि आप लिख सकें अगर प्रश्न आए तो। ओके, अब आ गए हम यूनिट नंबर सेवन की ओर। यूनिट नंबर सेवन में आपको G H Mead, G H Mead के अनुसार प्रत्याग, ठीक है, प्रत्यात्मक अंतक्रिया क्या है, स्वयं और मैं की अवधारणा के बारे में बताना। तो ये टॉपिक्स हैं जिनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे सेवन नंबर यूनिट में।
अब हम आ चुके हैं आठ यूनिट में। हालांकि जिस यूनिट में ज़्यादा प्रश्न बनते हैं या फिर ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं उनके बारे में भी हम आपको ज़्यादा बता देते हैं। जैसे कि सेवन नंबर यूनिट है, इसमें से क्वेश्चन बहुत कम बनेंगे। जैसे कि प्रत्यात्मक, ठीक है, प्रत्यात्मक क्रिया, अंत क्रिया क्वेश्चन आ सकता है बस, और कुछ बनेगा नहीं यहाँ पे, ठीक है। इस यूनिट से एक ही क्वेश्चन बन सकता है कि जी एच मीड के अनुसार प्रत्यात्मक अंत क्रिया क्या है बस, और ये तो बहुत कम आने की उम्मीद है। अब अगला यूनिट है आठ नंबर कि टै, ठीक है, टैल कॉट, टैल कॉट पर्सन्स जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इनके अनुसार का कार्य और व्यवहार के बारे में लिखना है कि कार्य और व्यवहार क्या है, सामाजिक व्यवस्था क्या है, पैटर्न नेचर क्या है। आर के मर्टन के अनुसार, आर के मर्टन जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इनके अनुसार मध्य श्रेणी सिद्धांत, प्रकट और अभिव्यक्त कार्य। तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, टैलकॉट पार्सन्स के अनुसार जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कार्य और व्यवहार के बारे में बताइए और सामाजिक व्यवस्था के बारे में बताइए, ठीक है, पैटर्न चर नहीं आएगा। और आर के मर्टन के अनुसार, इस विद्वान के अनुसार जो क्वेश्चन आ सकता है वो आ सकता है मध्य श्रेणी सिद्धांत, प्रकट और अभिव्यक्त कार्य। हालांकि दोनों उम्मीद कम है आने की, लेकिन आ जाएगा तो अच्छी बात है, अदरवाइज कम उम्मीद मान के चलिए, ठीक है। ओके, तो ये रहा पूरा का पूरा आठवां यूनिट, और यही आठ यूनिट जो हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इन्हीं आठ यूनिट से संबंधित ही प्रश्न पूछे जाएंगे। इनसे अलावा कुछ नहीं पूछा जाएगा। जो मैंने आप लोगों के समस्त सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक प्रस्तुत किए, इन्हीं से संबंधित क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे, अलग से कुछ नहीं आएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इसमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, इससे संबंधित जो क्वेश्चन बन सकते हैं थोड़े बहुत मैंने आपको बताएं। बाकी आने वाले दिनों में कौन कौन से फर्स्ट यूनिट से क्वेश्चन बन सकते हैं उसका उत्तर, प्लस सेकेंड यूनिट से कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं उनका उत्तर, ये सब हम आपको प्रस्तुत करेंगे, ठीक है। तो इसी तरह आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिए। और ये पूरा पूरा सिलेबस अगर आपको हिंदी में चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम व्हाट्सएप से ज्वाइन होकर मैसेज कर देंगे तो हम आपको पूरा पूरा सिलेबस जो है टॉपिक से सेंड कर देंगे, तो आप अपने एग्जाम की तैयारी करते रहिएगा, काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। आपको पता तो चल जाएगा कि यहाँ यहाँ से प्रश्न बनेंगे इन इन टॉपिक्स से BA 5th semester के फर्स्ट पेपर में सोशियोलॉजी की, ठीक है। तो आपको ये जानकारी I hope मिल गई, ठीक है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, जो कि विगत कई वर्षों से लगातार आप लोगों का, आप लोगों के लिए सफलता का प्रतीक बना है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सभी प्रकार की वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। हर सब्जेक्ट की तैयारी इस चैनल के माध्यम से कराई जाती है, इसीलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।